रहना तो मुझे दिल्ली में ही पड़ेगा, क्योंकि यहीं से मुझे वो लड़ाई लड़नी है, पॉलिसी की लड़ाई लड़नी है, मुझे खेलना है। तो फिर मैं अपने बूते पे आई और मैंने कहा आज के बाद मैं एक रुपया घर से नहीं लूँगी। तो उस वक्त उतना ही पैसा था, एक जैवलिन एक लाख रुपए का आता है, फिर फिजियोथेरेपी की फ़ीस, फिर जिम की फ़ीस, तो बहुत पैसे बचाने पड़ते थे। और वहाँ से एशियाड विलेज पास था और श्री फोर्ट स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स और जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम पास था, तो इसलिए वहाँ पे एक कमरा लेके मैं रही और ख़ुद ही फिर, और वहीं से मेरा एक Motivational Speaker का अवतार भी जगा, क्योंकि जब मैं motivation के तौर पे अपनी कहानी कॉरपोरेट्स में शेयर करने लगी तो थोड़े बहुत पैसे भी मिलने मिले, और जब पॉलिसीज़ आई तब जाके पैसे मिले। और आज इसी शहर में मैं एक पेंट हाउस में रहती हूँ जिसमें एक रुपया भी किसी से मांग के नहीं बनाया है।
ओलंपिक का मेडल आप जीत के आए, जीवन में बड़ा बदलाव आया होगा उसके बाद में, क्योंकि ओलंपिक का मेडल तो ओलंपिक का मेडल है, कितने भी अवार्ड रिवॉर्ड आपको रिकग्निशन मिले है उसके बाद। अच्छा, बहुत से लोग ऐसे रहे होंगे जिन्होंने पहले क्या-क्या बोला और उसके बाद अब वही लोग जो है बोलते होंगे कि भाई हमारी बेटी है, हमारे घर की है। आ, मेरे साथ खुद के साथ भी ऐसा हुआ, मेरे अपने माता पिता नहीं थे। I was an orphan, so my mother got married with someone else, so not orphan exactly, लेकिन पेरेंट्स नहीं थे, तो बड़े चैलेंजेस थे बचपन से लेकर के। और आ, कई बार ऐसा होता है कि आपको रिश्तेदार रखना चाहते हैं, कुछ नहीं भी रखना चाहते हैं। मैं उन तकलीफ़ों को आज नहीं बात करूंगा, आज तो बात आपकी हो रही है, पर आज सब के सब जितने दूर दूर के भी रिश्तेदार हैं सब बड़ा प्यार करते हैं। ऐसा आपके साथ भी हुआ होगा।
सोच तो इतनी बदल गई है अब कि जब ओलंपिक में योगेश्वर दत्त का मेडल मिस हो गया था, तो मैं तो एक तो आउटसाइड कम्युनिटी की लड़की हूँ, मैं एक पंजाबी हूँ जो जाटों के घर आई थी, ऊपर से मैं बीमार हो ली, तो फिर भी उसके बावजूद एक गांव की बहू थी जो जाट नहीं थी, फिर भी लोगों ने ये कहा कि कोई बात नहीं, अभी हमारे गांव का एक शेर बाकी है, ओलंपिक में मेडल नहीं आया, पैरालंपिक में पक्का आएगा। तो आप इस एक लाइन में देखिए, गांव में पहली चीज़ एक बहू को जो अपंग है, शेर गांव का कहा जा रहा है, तो उसमें आप जेंडर कन्वर्जन देखिए, उसके अंदर भी एक लड़के जितनी पावर देखी जा रही है बहू के अंदर, गांव का शेर। और दूसरी चीज़, पैरालंपिक और ओलंपिक को एक समान समझा जा रहा है। ये है नए भारत का रूप।
बहुत सुंदर, और इसीलिए हम लेके आए हैं आपके लिए बड़ा भारत। और लोगों से मिलवाना चाहता हूँ आपको, ऐसे कमेंट बॉक्स में बताते रहिए किससे मिलना चाहते हैं, लेकिन मैं अब आपको अगले सब्जेक्ट पर ले जा रहा हूँ, मेरे लिए इंपॉर्टेंट है वो। पैरालंपिक में मेडल आपने जीता, बाद में आप उस कमेटी की प्रेसिडेंट बनाई।